कल को अगर बारिश हो, जो बारिश हो रहा है, कभी गलती से खंभे में करंट आ जाए, छोटे छोटे बच्चे करंट लग जाएँगे, मर जाएगा वो। इनका जिम्मेवारी कौन है? खाली बस बोलते हैं जो जहाँ जो लग गया वो वहीं लगा रहेगा।
इससे भी बुरी हाल होती है। ये तो बहुत कम है। ये तो बहुत कम है। अभी परसों आते तो आप खड़े नहीं हो पाते यहाँ पे।
पानी पूरा गली में भर जाता है पूरा हर जगह गली में पानी भरता है चलने की दिक्कत हो रही है बहुत। घर में पानी घुस जा रहा है इंसानों को।
नमस्कार, आप देख रहे हैं saugandh tv और मैं हूँ आपके साथ आस्था तिवारी। देखिए तस्वीर क्या कहती है, क्या कुछ बताती है, मुद्दे विकास को लेकर के राजनेता लोग, पार्टी के लोग तमाम बातें कहते हैं। बहुत काम हो रहा है, कितना काम हो रहा है उसकी तस्वीरें साफ तौर पर देख सकते हैं। बारिश का मौसम है और अगर बात की जाए तो ये तस्वीरें हैं, तार की दशा देख लीजिए, घरों के ऊपर से निकल रहा है और विकास कितना हो रहा है आप खुद देख सकते हैं। अगर इन तारों से जरा सा भी करंट उतर करके आता है तो लोगों की यहाँ पर जान तक जा सकती है। हाल ही में दिल्ली में जिस तरीके से खबर आई थी कि एक महिला की मौत हो जाती है, वो मौत क्यों हो जाती है? क्योंकि उसको करंट लग जाता है। यहाँ के लोग तो इसी में जी रहे हैं। क्या कर रही है सरकार? ये देख सकते हैं तार, बारिश के मौसम में जिस तरीके से लगातार मैं बात बोल रही हूँ, आगे जाएंगे तो आगे भी ये तार फैले हुए हैं, मीटर ये लगा हुआ है, लोहे के जीने हैं। अगर एक भी करंट किसी से उतरता है या कोई भी टच हो जाता है तो आप खुद समझ सकते हैं यहाँ पर लोग अपना जीवन कैसे गुजार रहे हैं, लोग यहाँ पर कैसे अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं। और ये खस्ता हाल अभी से नहीं है, जो यहाँ पर है पिछले 20 बरस से इन तमाम दिक्कतों से झेल रहे हैं। सरकारों ने वादे किए थे, जुमलेबाजी की थी, और जुमलेबाजी की क्या तस्वीर है वो तो आपको दिखा सकते हैं। शिकायत करने के बाद, मीडिया के आने के बाद यहाँ पर खंबा लगता है और खंबे के बाद जो तार बड़े डिजाइनदार से तरीकों से बाकायदा नक्शा पास होकर के ये तार जो है कितनी खूबसूरती से जरा निकल रहा है, जरा देख लीजिए, वो दृश्य देख लीजिए आप कितनी खूबसूरती से।
बोल बे बता।
क्या बताएंगे? कब से ये दिक्कत है? ये खंबा कब लगा था?
ये तो मैम काफ़ी दिन से दिक्कत है। मैंने कंप्लेंट भी किया था तो कह रहा है क्या जो ये आप जाइए ऑफिस में, ऑफिस में भी जा रहा है, जो जो कह रहा है जो जहाँ लग गया वो वहीं लगा रहेगा।
हाँ।
मेरा कहना था जो यहाँ से आधा तार उठा के इस पर डालने के लिए, तो वो अगला वहाँ पे भी कह रहा है जो इस पर नहीं लग पाएगा।
हाँ। हम्म,
अब आगे और जाइए तो आगे हम कहाँ जाएंगे बताइए। कल को अगर बारिश हो, जो बारिश हो रहा है, कभी गलती से खंभे में करंट आ जाए, छोटे छोटे बच्चे करंट लग जाएंगे, मर जाएगा वो।
हाँ,
इनका जिम्मेवारी कौन है? खाली बस बोलते हैं जो जहाँ जो लग गया वो वहीं लगा रहेगा, ये कंप्लेंट करो वो कंप्लेंट करो।
हम्म, अच्छा, जहाँ जो लग गया वो लगा रहेगा, कुछ बदलाव नहीं होगा। शिकायतें की इसकी?
जी मैम, यहाँ कोई विकास ही नहीं है, न चलने से लेके एक गली तक कोई सफाई नहीं है। अब सूखा कोई जा ही नहीं सकता इस गली में, क्योंकि यहाँ चौबीस पानी आएगा तो पूरा सबका घर भर जाएगा। यहाँ हमेशा सिर्फ नंगे ही पाँव ज़्यादा चलेंगे बंदे, क्योंकि जूते पाँव चप्पल सब तो गीले ही रहेंगे। ना सप्लाई ना फैसिलिटी ना कुछ भी नहीं है, यहाँ कोई विकास।
बारिशों का दौर तो अभी शुरू हुआ है, अभी दिल्ली में मानसून की पहली बारिश हुई है। हाल क्या है अभी पूरा सावन का महीना बाकी है, जैसे कि यहाँ पर लोग बता रहे हैं।
हाँ।
कब से दिक्कतें हैं?
ये बहुत दिन से दिक्कत हो रही है बहुत दिन से।
हाँ।
हाँ पानी पूरा गली में भर जाता है पूरा हर जगह गली गली में पानी भरता है चलने की दिक्कत हो रही है बहुत।
हम्म।
घर में पानी घुस जा रहा है इंसानों को।
और बिजली का करंट कितना खतरनाक हो रहा है।
बिजली के पूरा घर के नीचे नीचे घर बिजली जा रहा है पूरा हर जगह पे। खम्भा लगाया ऊपर और तार दे दिए नीचे।
हाँ।
करंट लगने का डर होता है।
तो ये तो बात समझ में नहीं आती है कि खंबे का इतना लंबा खंबा दे रखा है और उस पे एक तार दे रखी है, बाकी हाई टेंशन की लाइटें जो हैं लोगों के घरों से होकर के गुजर रही हैं।
देखिए।
ये कैसी तस्वीर है दिल्ली के उस जगह की जो हम आपको दिखाने की कोशिश कर रहे हैं। यकीनन हंसी आती है इन तस्वीरों को देख करके कि विकास और दुख भी होता है कि लोग कैसे जिएंगे।
मैं तो ये कह रहा हूँ मैम कि ये सारी तारें ना जो झुग्गियों की खंबे में बंधनी चाहिए, क्योंकि आज भी एक मेरे घर के बगल में लोगों के घर में करंट आ गई थी तार से, बारिश से। सो हाँ, तो यही इसलिए मैं इन सरकार से कहना चाहता हूँ कि लोगों के घर के पास खंबे लगने चाहिए, चाहे बीस फुट दूर से क्यों ना हो, मगर खंबे।
करंट उतरा था। खंबे तो लगा, खंबे तो लगा रहे लेकिन तार तो नीचे झूल रहे हैं।
तो यही सरकार से हम चाह रहे हैं ना कि खंबे तार पे बंधे, क्योंकि किसी की झुग्गियों पे टांग रखे हो, लोगों की जान जा सकती है इसमें। हम हम क्या कर सकते हैं इसमें? हाँ, अगर हम बोलेंगे तो बोलते हैं आगे जाओ, ऑफिस जाओ, हेड ऑफिस जाओ, हम इसमें कुछ कर नहीं सकते।
हाँ।
मैम मेरी एक दिन के आठ सौ रुपये दिहाड़ी चली जाएगी। अब पैसे कमाने आए बिहार से, इसलिए तो आए दिल्ली में, ये थोड़ी है कि घूमने के लिए आए। अब इस अभी आप आए हो, ठीक है, कोई भी आ, एक बार और मीडिया आई थी, उन्होंने आधा काम करवा के गई, एक खंबा लगवा के गए, बहुत खंबे लगवाए उन्होंने, उन्होंने सफाई सुथरा भी करके गए। मगर अब देखो मैम, आप ये देखो, ये तार देख रहे हो ना, अभी अगर सावन आएगा ना तो आप ये तार देखना करंट कितनी मारेगी। इसका मेरे को सोल्यूशन चाहिए कि यहाँ पे लगेगा कि नहीं।
हम्म। कोई जवाब नहीं देती सरकार,
कोई सब कोई जवाब नहीं है मैम।
सुनते रह जाता है कोई आगे बस कहता होगा होगा लेकिन कोई सुनते नहीं है।
कोई जवाब नहीं, कोई सुनता ही नहीं।
नहीं।
देख लीजिए यहाँ पर सुनवाई तक नहीं होती है। कब से रह रही है माता जी यहाँ?
बीस पच्चीस साल तो हो गए।
बीस पच्चीस साल हो गए। तारे तो ऐसी झूल रही हैं,
क्या करें? आते हैं देख के जाते हैं, जैसे जैसे जी रहे हैं जैसे तैसे ज़िंदगी कट रही है बस।
कैसे दिन में कटो। हाँ, ये हर बारिश में ये हाल होता है।
क्या करें? इससे भी बुरी हाल होती है, ये तो बहुत कम है, ये तो बहुत कम है।
अच्छा,
अभी परसों आते तो आप खड़े नहीं हो पाते यहाँ पे, इतना पानी था, बाल्टी से ले लेके पार्क में इधर उधर सारे ने फेंके हैं, इस सब में चलने की जगह नहीं रहती, इतनी पानी हो जाती है।
इतना पानी था। देखिए कितना पानी से दरवाजे सड़ रहे हैं, लोगों के घरों के अंदर पानी, ऊपर करंट।
पूरा पानी तो सड़ा हुआ सब भर भर के लग जाता है, पूरा वो भर जाता है, चलने लायक तक नहीं है।
देखा जाए तो ऊपर से लेकर के नीचे तक की तो नरक ही नरक है। काम क्या है, तस्वीर क्या है?
मैम यहाँ कोई विकास ही नहीं है, किसी चीज़ की भी फैसिलिटी नहीं है, किसी चीज़ की।
देख लीजिए ये घर है और आखिर यहाँ पर लोग कैसे जिंदगी काट रहे हैं आप खुद देख सकते हैं, समझ सकते हैं। फिलहाल ये तस्वीरें थी। एक घटना दिल्ली में के नई दिल्ली सेंट्रल स्टेशन पर घटी, वो सबके सामने आई। आखिर उसका ही सबक लेकर के इन तस्वीरों की ग्राउंड जीरो की रिपोर्ट saugandh tv की देख करके सरकार वाकई अगर जागरूक हो सकती है तो जागरूक हो जाए और ये लोग जो यहाँ पर अपनी ज़िंदगी से खेल करके अपना जीवन यापन कर रहे हैं उनकी पुकार को सुन ले तो शायद इन लोगों का भी भला हो जाएगा। फिलहाल तब तक के लिए आप बने रहे saugandh tv पर। कैमरा पर्सन अनिकेत के साथ आस्था तिवारी।
आप देख रहे हैं saugandh tv, सौगंध वतन की।